तो जैसे कि आप सभी को पता है, Mi TV 5X smart TV series Indian market में लॉन्च कर दी गई है और मैंने अपना एक ओपिनियन वीडियो भी चैनल पर अपलोड कर दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। वेल, जब से स्मार्ट टीवीज लॉन्च हुई हैं तभी से आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि वन प्लस लिया जाए या फिर Mi TV 5X लिया जाए, हाईसेंस के साथ कंपेयर कीजिए और Motorola Revou के कंपेरिजन में Mi TV 5X कैसा ऑप्शन है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इन्हीं सभी टीवीज़ का डिटेल कंपैरिजन करेंगे और जानेंगे कि आपके लिए इनमें से कौन सा बेस्ट ऑप्शन है। और इस वीडियो में स्पेसिफिकली मैं मी टीवी को कुछ बेस्ट टीवीज़ के साथ कंपेयर करने वाला हूं जो कि इस प्राइस सेगमेंट में इस समय एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन निकल कर आते हैं, जो कि है Mi TV 5X, जो कि अभी लॉन्च हुई है। और इसका कंपैरिजन हम करेंगे Hisense Tornado के साथ, Motorola Revou के साथ और OnePlus U1S के साथ। तो ये तीन कुछ बेस्ट ऑप्शंस है इस समय और हम तीनों ही टीवीज़ को Mi TV 5X के साथ कंपेयर करेंगे और जानेंगे कि कौन सा बेहतर है और आपको कौन सा लेना चाहिए। अब इससे पहले कि मैं वीडियो को आगे शुरू करूं, यहां पर मैं आपको पहले ही बता देना चाहता हूं कि Mi TV 5X को मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया है, because ये टीवी सेवन सितंबर को सेल के लिए अवेलेबल होगी और उस समय अगर मेरे पास पैसे आ पाए तो मैं टीवी को बाय करूंगा आपके लिए फॉर रिव्यू। अगर नहीं आ पाया तो मैं टीवी को कहीं से अरेंज करके टेस्ट करके आपके लिए वीडियो जरूर लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर जो मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ वो स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर होगा और जो मैंने मी के प्रीवियस टीवीज यूज़ करे हैं उनके बेसिस पर यहाँ पर मैं आपको एक आइडिया देने की कोशिश करूँगा। तो ये चीज़ मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि मैंने अभी तक टीवी को यूज़ नहीं किया है। बाकी रही बात Hisense Tornado, OnePlus U1S and Motorola Revou series की, तो इन तीनों टीवीज़ को मैंने खुद पर्सनली यूज़ करा है और इन टीवीज़ की detail unboxing and review video आपको चैनल पर मिल जाएगी। तो इन तीनों ही टीवीज़ के बारे में मुझे काफ़ी अच्छा आइडिया है एंड मैंने यूज़ भी करा है, तो मैं आपको काफ़ी अच्छी तरीके से बता सकता हूँ कि ये टीवीज़ कैसे परफॉर्म करती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, वीडियो हेल्पफुल लगे, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल के साथ जुड़ जाना, बिकॉज इस चैनल पर मैं आपके लिए ऐसे ही smart TVs and home appliances से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो जैसे कि मैंने आप सभी को पहले कहा कि मैंने Hisense Tornado, OnePlus U1S and Motorola Revou को खुद पर्सनली यूज़ करा है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आखिरकार इन तीनों ही टीवीज़ में से सबसे बेस्ट टीवी कौन सी है। तो आपको आसानी हो इसलिए मैं इन तीनों टीवीज़ को रैंक वाइज अरेंज कर देता हूँ, इससे आपको इजीली पता चल जाएगा कि कौन सी बेस्ट टीवी है। थर्ड नंबर पर जो टीवी है इसमें वो है OnePlus U1S। Second number पर जो मेरे हिसाब से टीवी है वो है Hisense Tornado और फर्स्ट नंबर पर इन दोनों से ही बेस्ट जो है वो है Motorola Revou। तो इनको मैंने रैंक वाइज अरेंज कर दिया है। अब आपको पता चल चुका है कि इनमें से सबसे बेस्ट टीवी कौन सी है, सेकंड नंबर पर कौन सी आएगी, थर्ड नंबर पर कौन सी आएगी। अब इन तीनों टीवीज़ को हम एक एक करके Mi TV 5X के साथ कंपेयर करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम U1S और जी हाँ, Mi TV 5X की। यहाँ पर बहुत से लोग कंफ्यूज हैं इन दोनों टीवीज़ को लेकर, because OnePlus और MI TVs के ज़्यादातर स्पेसिफिकेशन सेम है और जो फीचर्स आपको मिलते हैं वो भी ऑलमोस्ट सिमिलर मिलते हैं। और इन दोनों ही टीवीज़ के जो डिटेल स्पेसिफिकेशंस हैं वो अभी मैं आपको डिस्प्ले पर शो कर रहा हूँ, तो आप एक बार वीडियो को पॉज करके ये जो डिटेल स्पेसिफिकेशंस हैं ये पढ़ लें ताकि आपको आने वाले सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाए। उम्मीद करता हूँ आपने स्पेसिफिकेशंस पढ़ लिए होंगे। यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले कि दोनों टीवीज़ में क्या कुछ सिमिलैरिटीज़ मिलती हैं। सबसे पहले दोनों ही टीवीज़ का जो लुक है वो ऑलमोस्ट सिमिलर देखने मिलता है। दोनों टीवीज़ में आपको स्लिम बेजल्स मिल जाते हैं, बेजल्स काफ़ी ज़्यादा थिन है, मेटेलिक बॉडी मिल जाती है। इसी के साथ दोनों TVs hand free voice command के साथ आते हैं। दोनों टीवीज़ में आपको एंड्रॉइड टीवी 10 का सपोर्ट मिलता है एंड इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं। पैच वॉल का सपोर्ट आपको मी के अंदर मिलता है और ऑक्सीजन प्ले का सपोर्ट आपको वन प्लस के अंदर मिलता है। दोनों ही एक एक्स्ट्रा यूज़र इंटरफेस है जो कि आपको डिफरेंट प्लेटफॉर्म से कंटेंट रिकमेंड करते हैं। तो ये कुछ चीज़ें आपको सिमिलर मिलती हैं। बाकी प्रोसेसर और जीपीयू और RAM, internal storage, WiFi, dual band WiFi, Bluetooth 5.0, ये सभी चीज़ें जो है वो आपको वन प्लस एंड एम आई के टीवी में सेम देखने मिलती हैं। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर बहुत से लोग जो है इन चीज़ों को लेकर कंफ्यूज हैं। वेल, बात करते हैं डिफरेंसेस की। तो जो मे-, मेजर डिफरेंस आपको मिलेगा वो है एच डी आर फॉर्मेट का। जो वन प्लस की टीवी है वो, अ, डॉल्बी विजन नहीं सपोर्ट करती है, लेकिन जो एम आई की टीवी है वहाँ पर हमें डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिल जाता है और एडेप्टिव ब्राइटनेस का फीचर मिलता है जो कि रूम की लाइटनिंग कंडीशन के अकॉर्डिंग जो ब्राइटनेस है उसको एडजस्ट करता है। लेकिन जैसे कि मैंने आप सबको मैंने पहले ही वीडियो में कहा था कि मी के टीवीज़ में आपको जनरली ज़्यादा ब्राइटनेस नहीं मिलती है, अ, मी की हिस्ट्री रही है और इस बार भी जहाँ तक मुझे लग रहा है कि मी की टीवी में आपको 280 निट्स या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 300 निट्स तक की ही ब्राइटनेस देखने मिलेगी, बिकॉज अगर इससे ज़्यादा की ब्राइटनेस होती तो ब्रांड जो है ये काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट करके बताता, और इस बार तो ब्रांड ने मुंह भी नहीं खोला है हमेशा की तरह। तो इस बार भी यहाँ पर एम आई के टीवी में आपको जो है आप लगभग 280 तक या फिर 300 निट्स तक की ब्राइटनेस मिलने वाली है। अब उस हिसाब से देखा जाए तो जो एडेप्टिव ब्राइटनेस वाला फीचर है मुझे उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लगता और वो आपके लिए एक डिसाइडिंग फैक्टर होना भी नहीं चाहिए। लेकिन इसके अलावा मी की टीवी में आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिल रहा है एंड एम ई एम सी का भी सपोर्ट आपको देखने मिल जाता है। एंड पिक्चर प्रोसेसिंग जो है वो मैंने खुद जो एक्सपीरियंस करा है वो मी की टीवी में थोड़ी अच्छी होती है। साउंड डिपार्टमेंट की बात करी जाए तो उस केस में मी जो है एक प्लस पॉइंट निकल कर आता है, बिकॉज मी की टीवीज़ में आपको 40 वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं और डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिलता है। वही अगर मैं बात करूँ वन प्लस के टीवीज़ की तो यहाँ पर हमें जो है सिर्फ 30 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं। तो मी के में जो मी टीवीज़ में आपको थोड़ी जो लाउडनेस है वो ज़्यादा मिलने वाली है। इसके अलावा बाकी सारी चीज़ें आपको दोनों ही टीवीज़ में सिमिलर देखने मिल जाती हैं। दोनों टीवीज़ में आपको ई का सपोर्ट मिलता है, H D M I two point one port मिल जाते हैं एंड लुक एंड डिज़ाइन के बारे में तो आप सबको पता ही है। तो ये तो हो गई बात स्पेसिफिकेशंस की। बात करते हैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की। मैंने Oneplus U1S को डिटेल में टेस्ट किया है। तो Oneplus U1S की पिक्चर क्वालिटी की बात करी जाए तो पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है एंड कलर्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे देखने मिलते हैं। डिफरेंट शेड्स ऑफ कलर्स आपको वन प्लस की टीवी में देखने मिल जाते हैं। एंड अगर हम बात करें एच डी आर परफॉर्मेंस की तो वन प्लस की टीवी में एच डी आर कॉन्टेंट उतने बेहतरीन नहीं देखने मिलते हैं, बिकॉज वन प्लस की टीवी में हमें सिर्फ 280 निट्स की ही ब्राइटनेस देखने मिलती है और आप जब कोई भी एच डी आर मूवीज़ देखेंगे तो आपको वहाँ पर लगेगा कि यस, इस टीवी में ब्राइटनेस की कमी है। एंड इसी के साथ मैंने कुछ चीज़ें भी नोटिस करी हैं, लाइक वन प्लस की टीवी में कहीं कहीं पर आपको जो है ओवर सैचुरेटेड कलर्स देखने मिलते हैं, तो मुझे वहाँ पर लगा कि यहाँ पर जो पिक्चर प्रोसेसिंग है वहाँ पर एक ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर बात करी जाए साउंड डिपार्टमेंट की, तो वन प्लस टीवी का जो साउंड है वो काफ़ी बेहतरीन है, आपको ऐसा कोई कमी महसूस नहीं होगी साउंड डिपार्टमेंट में। पिक्चर क्वालिटी से ज़्यादा अच्छी आपको ऑडियो क्वालिटी मिलती है वन प्लस के टीवी में। इसके अलावा ओवरऑल यूजर इंटरफेस काफ़ी अच्छा है, लेकिन कहीं कहीं पर आपको थोड़ा बहुत लैग देखने मिल जाता है और जो स्मूथनेस हमें मी की टीवीज़ में देखने मिलती है नेविगेट करते समय या फिर ऐप टू ऐप स्विच करते समय, वही स्मूथनेस हमें वन प्लस के टीवी में नहीं देखने मिलती है। पर्सनली मुझे वन प्लस के टीवी में कहीं कहीं पर लैग्स वगैरह देखने मिले एंड मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि वन प्लस के टीवीज़ में प्रॉपरली एक ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है ताकि आपको एक स्मूथ और एक बेहतर लैग फ्री एक्सपीरियंस देखने मिल सके। तो यहाँ पर अब सवाल आता है कि दोनों में से कौन सा लेना चाहिए, पॉइंट की बात करते हैं। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपके लिए Mi TV 5X buy करना थोड़ा सा सही डिसीजन होगा, because Mi TV जो है वो एक, अ, प्रॉपर स्मूथ ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आती है, कोई मेजर लैग नहीं देखने मिलता है। इसी के साथ जो मी टीवी का जो इमेज प्रोसेसिंग है वो थोड़ा सा बेहतर है। वही मैं अगर बात करूँ वन प्लस की, तो वन प्लस के जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपको कहीं कहीं पर ओवर सैचुरेटेड कलर्स देखने मिलते हैं। तो और जितने मैंने मी टीवी को यूज़ करा है उसके बेसिस पे मैं बोल सकता हूँ कि मी टीवी की जो इमेज प्रोसेसिंग है वो थोड़ी सी बेहतर है और वन प्लस में आपको जैसे कि मैं बताया कि थोड़ी बहुत ऑप्टिमाइजेशन की अभी भी ज़रूरत आपको लगेगी। तो इस हिसाब से आपको Mi TV 5X buy करना चाहिए। यहाँ पर आपको एच डी आर फॉर्मेट का भी सपोर्ट मिल जाएगा और जो ऑडियो आउटपुट है वो भी थोड़ी सी बेहतर मिलेगी। और इसी के साथ वन प्लस के कंपैरिजन में जो मी टीवीज़ हैं वो आपको सस्ते मिलने वाले हैं। लाइक वन प्लस का जो 55 इंच वाला वेरिएंट है वो इस समय आपको 52 का मिल रहा है और वही सेम मी टीवी का जो 55 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको फिलहाल 48 का मिल रहा है। बाकी 2-3 हफ्ते बाद इसकी भी प्राइसिंग इंक्रीज हो जाएगी। तो अब मुझे जहाँ तक लगता है कि अब आपको क्लियर हो चुका होगा कि वन प्लस और एम आई के मुकाबले कौन सा अच्छा और आपको कौन सा लेना चाहिए। और हाँ, रही बात मी टीवी की, तो जैसे कि मैंने बताया मी टीवी में आपको लगभग वही 280 टू 300 निट्स तक की ही ब्राइटनेस मिलने वाली है। पैनल कौन सा है इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, क्योंकि ब्रांड के पास जो है पैनल की शॉर्टेज है, because M आई के टीवीज काफ़ी तादाद में बिकते हैं और इसीलिए अगर वो बता देंगे ब्राइटनेस वगैरह कितनी है तो हमें आइडिया लग जाएगा कि इसमें वी ए है या फिर I P S है। इसी, इसलिए उन्होंने कुछ भी नहीं बताया। तो हो सकता है आपको I P S panel के साथ टीवी मिले या फिर आपको वी ए पैनल के साथ टीवी मिले। तो यहाँ पर ये पॉइंट तो आपका क्लियर हो चुका है। अब चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं Hisense Tornado और Mi TV 5X की। देखिए Hisense Tornado एक ऐसी टीवी है जो कि one of the favourite TV मेरी रही है, बिकॉज इसमें पिक्चर एंड ऑडियो क्वालिटी दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलती हैं। और इस टीवी को मैंने खुद पर्सनली लगभग 2 से 3 महीने तक यूज़ किया करा है as my personal primary TV. और टोर्नाडो में मैंने बहुत सारे मूवीज़ और बहुत सारे वेब सीरीज़ देखे हैं, बहुत ज़्यादा टाइम पास भी किया है। वेल, दोनों टीवीज़ की जो डिटेल स्पेसिफिकेशंस है वो अभी यहाँ पर मैं आपको डिस्प्ले पर शो कर रहा हूँ। याद से वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए ताकि आपको आगे आने वाले सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाए। उम्मीद करता हूँ आपने स्पेसिफिकेशंस पढ़ लिए होंगे। तो यहाँ पर अगर सबसे पहले Hisense Tornado की बात करी जाए तो जैसे कि आपने स्पेसिफिकेशन में देखा होगा कि इस टीवी में आपको डीलेट बैकलाइटिंग मिलती है, 400 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है एंड कॉन्ट्रास्ट रेशियो इस टीवी का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड जो चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस करी हैं उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। Hisense Tornado की पिक्चर क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी एंड मैं अगर रेट करना चाहूँ तो Hisense Tornado को मैं 5 में से 4.5 दूंगा और इन पिक्चर क्वालिटी। इसमें जो ब्लैक कलर्स हैं, डार्क सीन्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन देखने मिलते हैं, कलर्स काफ़ी अच्छे हैं, ब्राइटनेस भी इस टीवी की मैं कहूँगा इस प्राइस पॉइंट में काफ़ी अच्छी मिलती है और स्पेशली जो एच डी आर कॉन्टेंट है, डॉल्बी विजन कॉन्टेंट है, वो Hisense Tornado में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन देखने मिलते हैं। इसी के साथ इस टीवी में आपको 102 वॉट के JBL powered speakers मिल जाते हैं, 6 स्पीकर्स का सेटअप है एंड ऑडियो क्वालिटी में आप कोई भी कंप्लेंट नहीं कर सकते हैं। आपकी रूम की साइज़ कितनी भी बड़ी हो आपको बहुत ही अच्छी और डिटेल्ड वॉइस मिलने वाली है। बेस फ्रीक्वेंसी, ट्रेबल, सारी चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन सुनाई देती हैं एंड इस टीवी के साथ में आपको कोई भी और साउंड बार बाय करने की ज़रूरत जो है वो महसूस नहीं होने वाली है। और वही अगर मैं बात करूँ मी टीवी की, तो Mi Tv में भले ही आपको एडाप्टिव ब्राइटनेस वगैरह मिल जाता है, बट टीवी में जब ब्राइटनेस कम होगी तो एडाप्टिव ब्राइटनेस बेचारा कितने ही ब्राइटनेस इंक्रीज कर लेगा। और बाकी यहाँ पर बात बाकी फीचर्स को आपको पता ही है, सेम एच डी आर फॉर्मेट्स का सपोर्ट यहाँ पर भी आपको मिल जाता है। हो सकता है मी आपको थोड़ा लुक में अच्छी देखने मिले, थोड़े बेजल्स कम देखने मिले, लेकिन कंपैरेटिवली जो है दोनों टीवीज़ ऑलमोस्ट अच्छी ही देखने मिलती हैं। तो यहाँ पर ऑडियो एंड पिक्चर क्वालिटी के मामले में वन प्लस से, सॉरी, एम आई टीवी से अच्छा है Hisense Tornado, लेकिन जब बात आती है अदर फीचर्स की तो उस केस में हाईसेंस से अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है एम आई, because M आई की टीवी में आपको एंड्रॉयड टीवी 10 देखने मिलता है, हाईसेंस में आपको सिर्फ एंड्रॉयड 9 मिलता है और आपको रिमोट के थ्रू कमांड देना होगा, हैंड फ्री वॉइस कमांड का सपोर्ट नहीं मिलता है और ना ही पैच वॉल जैसे कोई यूजर इंटरफेस का सपोर्ट मिलता है, आपको नॉर्मल सर्टिफाइड एंड्रॉयड ओएस मिलता है। तो ये बेसिकली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये फीचर रिक्वायर्ड है या फिर नहीं। इसके अलावा Hisense Tornado का जो प्रोसेसर है और, और जो जीपीयू है वो भी थोड़ा लोअर है, यानी उसकी परफॉर्मेंस उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होगी जितना आपको मी टीवी में देखने मिलेगी। बट मैंने जो यूज़ करा है मुझे परफॉर्मेंस वाइज कोई इशू नहीं देखने मिला, लेकिन जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप मी लेते हैं तो वहाँ पर आपको परफॉर्मेंस थोड़ी सी बेहतर मिलेगी। इसके अलावा दोनों टीवी में आपको two G B RAM, sixteen G B की इंटरनल स्टोरेज और dual band wifi Bluetooth five point zero का सपोर्ट मिल जाता है। और एम आई का प्लस पॉइंट ये है कि एम आई के टीवीज़ में आपको H D M I two point one का सपोर्ट मिलता है, ई आर्क सपोर्ट मिलता है और ए एल एल एम का भी सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आपको Hisense Tornado में नहीं मिलता है। Hisense Tornado में सिर्फ आर्क पोर्ट दिया गया है और H D M I two point one नहीं मिलता है। तो ये है दोनों टीवीज़ के बारे में डिटेल जानकारी, जो मैंने एक्सपीरियंस करा वो भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है।
अब यहाँ पर सवाल आता है कि आपको हाइसेंस बाय करना चाहिए या फिर Mi TV 5X buy करना चाहिए। देखिए ये टोटली डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट और आपके प्रेफरेंस के ऊपर। देखिए अगर आप एक ऐसी टीवी लेना चाहते हैं जिसमें आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी चाहिए और अच्छी ऑडियो क्वालिटी चाहिए और आप बाकी अदर फीचर्स को उतना ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाले हो, आप जस्ट मोस्टली टीवी में टीवी ऑन करके कॉन्टेंट एंजॉय करोगे अच्छी पिक्चर और अच्छी ऑडियो के साथ, देन उस केस में मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको Hisense Tornado बाय करना चाहिए। वही दूसरी तरफ अगर आप एक ऐसे टाइप के यूज़र हो जहां पर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ इस प्रकार है कि आपको बाकी सारे अदर फीचर्स भी यूज़ करने हैं और आप ऑडियो एंड पिक्चर से थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो, देन आप जो है Mi TV 5X भी बाय कर सकते हो। अब हाइसेंस के कंपैरिजन में जो मी टीवी है वो थोड़ी सी महंगी निकल कर आती है और दोनों ही टीवी की जितने भी वेरिएंट्स हैं उन सबकी प्राइसिंग मैं आपको डिस्प्ले पर शो कर रहा हूँ। अब यहाँ पर अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा लेना है। जो मैंने एक्सपीरियंस करा है वो मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। एंड इन सभी टीवीज़ की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब चलिए यहाँ पर हम बढ़ते हैं हमारे नंबर वन टीवी Motorola Revou की तरफ। तो यहाँ पर दोस्तों इस टीवी को मैंने यूज़ करा है, लेकिन मुझे उतना ज़्यादा डिटेल में यूज़ करने का मौका नहीं मिल पाया बिकॉज ये टीवी मेरे फ्रेंड के पास थी और मैंने थोड़ी बहुत ही टेस्टिंग करी है, लेकिन इतना मैं डेफिनेटली आपको बता सकता हूँ कि ये टीवी अच्छी है या फिर नहीं। और अगर इसे मी के साथ कंपेयर किया जाए तो इनका जो डिटेल स्पेसिफिकेशन है सबसे पहले वो मैं आपको डिस्प्ले पर शो कर रहा हूँ। याद से डिस्प्ले सॉरी वीडियो को पॉज करके जो है स्पेसिफिकेशन पढ़ लेना। तो यहाँ पर जैसे कि आपने स्पेसिफिकेशन में देखा, दोनों ही टीवीज़ में आपको वो सारे फीचर्स मिल जाते हैं, मतलब ऑलमोस्ट जो फीचर्स हैं वो दोनों ही टीवीज़ में आपको सेम देखने मिलते हैं। इससे पहले जो हमने वन प्लस और हाइसेंस देखा तो उन टीवीज़ में कुछ ना कुछ कमी थी। लाइक हाइसेंस देखा जाए तो पिक्चर एंड ऑडियो क्वालिटी में अच्छी है, लेकिन जो बाकी अदर फीचर्स है वो उतने ज़्यादा बेहतरीन नहीं देखने मिलते हैं। वन प्लस में पिक्चर एंड फीचर्स और ऑडियो जो है वो पूरी बैलेंस मिलती है, लेकिन यहाँ पर मोटोरोला की बात करी जाए तो ये ऑलराउंडर स्मार्ट टीवी निकल कर आती है, स्पेसिफिकेशन वाइज एंड जो अदर फीचर्स हैं पिक्चर एंड ऑडियो सब कुछ यहाँ पर बेहतरीन मिलता है। तो स्पेसिफिकेशंस आपने पढ़ लिए हैं, यहाँ पर बात करते हैं फीचर्स की। तो यहाँ पर जो मोटोरोला की टीवी है इसमें आपको एडीएस पैनल मिलता है जो कि एक आईपीएस पैनल का ही टाइप है, लेकिन इसके अंदर आपको आईपीएस एंड वीए दोनों के ही बेनिफिट्स मिलते हैं, यानी कि यहाँ पर आपको व्यू एंगल्स भी अच्छे मिलेंगे एंड थोड़ा सा ब्राइटनेस भी अच्छा मिलता है, और यहाँ पर जो ब्लैक्स हैं वो भी थोड़े से डीप देखने मिलते हैं as compare to IPS panel. और जब मैंने इस टीवी को खुद फर्स्ट टाइम यूज़ करा था, फर्स्ट टाइम इस टीवी को देखा था, इसकी पिक्चर क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी, कलर्स काफ़ी ज़्यादा पॉप आउट हो रहे थे, टीवी में ब्राइटनेस की भी कमी नहीं लग रही थी, बिकॉज इस टीवी में आपको फोर ट्वेंटी निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, डीलाइट बैकलाइटिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है। इसी के साथ यहाँ पर आपको व्हाइट कलर गैमेट का सपोर्ट मिल जाता है और सभी एच डी आर फॉर्मेट का सपोर्ट मिल जाता है इंक्लूडिंग डॉल्बी विजन, और एच डी आर कॉन्टेंट इस टीवी में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन देखने मिलते हैं। इवन Hisense Tornado से भी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको देखने मिलती है जब आप एच डी आर मूवीज़ जो है मोटोरोला की इस टीवी में एंजॉय करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि पिक्चर क्वालिटी के टर्म्स में मोटोरोला जो है वो मी के कंपैरिजन में एक अच्छा ऑप्शन निकल कर आने वाला है। अब अगर मी की टीवी में 400 प्लस निट्स की ब्राइटनेस आती है देन बात अलग है, लेकिन वो नहीं होने वाला है, इतना पक्का है। पहले इसके अलावा ऑडियो डिपार्टमेंट की बात करी जाए तो मोटोरोला में आपको 50 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट यहाँ पर भी आपको मिल जाता है और जो एम आई है यहाँ पर आपको 40 वॉट के स्पीकर्स मिलते हैं। तो ऑलमोस्ट ऑडियो क्वालिटी सेम ही होने वाली है, लेकिन यहाँ पर आउटपुट जो है वो थोड़ी सी मोटोरोला में ज़्यादा होगी। इसके अलावा दोनों टीवीज़ में आपको एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट मिल जाता है। अब यहाँ पर आपको मी के अंदर हैंड फ्री वॉइस कमांड का सपोर्ट मिलता है और पैच वॉल का सपोर्ट मिलता है। बस ये दो फीचर आपको यहाँ पर मोटोरोला में नहीं मिलते हैं। आपको कमांड देना है तो आपको रिमोट यूज़ करना होगा और जो पैच वॉल है वो यहाँ पर आपको नहीं मिलता है। नॉर्मल एंड्रॉइड यूजर इंटरफेस आपको मोटोरोला में देखने मिलता है। इसके अलावा दोनों टीवीज़ में प्रोसेसर और जीपीयू पूरी तरीके से सेम है, परफॉर्मेंस दोनों टीवीज़ में सेम मिलने वाली है। और इसी के साथ मोटोरोला की टीवी में आपको टू जीबी रैम के साथ थर्टी टू जीबी की इंटरनल स्टोरेज देखने मिलती है। वही एम आई की टीवी में आपको टू जीबी रैम के साथ सिर्फ सिक्सटीन जीबी की इंटरनल स्टोरेज देखने मिलती है। तो यहाँ पर आपको इंटरनल स्टोरेज मोटोरोला में थोड़ी बेहतरीन मिलने वाली है। इसके अलावा दोनों टीवीज में आपको dual band WiFi and Bluetooth five point zero का सपोर्ट मिल जाता है, तीन एच डी एम आई पोर्ट और दो यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं। और दोनों टीवीज में आपको H D M I two point one port दिए गए हैं, लेकिन मोटोरोला में आपको ई आर का सपोर्ट नहीं मिलता है, ना ही ए एल एल एम का मिलता है। तो उस केस में मी का एक प्लस पॉइंट निकल कर आता है। तो ये थी डिटेल इन्फॉर्मेशन। एंड अगर देखा जाए तो मैं यहाँ पर आपको स्पेसिफिकेशन और मेरे प्रीवियस एक्सपीरियंस के हिसाब से बोल सकता हूँ कि मोटोरोला में आपको पिक्चर एंड ऑडियो बेहतर मिलने वाली है। बस कुछ फीचर्स आपको यहाँ पर नहीं मिलते हैं जो कि आपको मी के अंदर एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जो है कंसोल के थ्रू थोड़ी गेमिंग करने वाले हो और आपके लिए आपको लगता है ऐसा कि आपके लिए जो हैंड फ्री वॉइस कमांड का फीचर है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है और आप पैच वॉल आपको पसंद है, आपको ऐसा एक टीवी चाहिए जो कि आपको कंटेंट रिकमेंड करे अलग अलग प्लेटफॉर्म के थ्रू और आप थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो टीवी के picture quality and audio quality के साथ, देन डेफिनेटली आप एम आई बाय कर सकते हो। नहीं तो बेस्ट ऑप्शन जो कि मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है Motorola Revou सीरीज। और हाँ, एक और बात बताना भूल गया मैं, मोटोरोला टीवी का जो लुक है, जो डिज़ाइन है, वो काफ़ी ज़्यादा लाजवाब है। मतलब पचास हज़ार रुपये के अंदर जो टीवी आपको बेस्ट मिलती है लुक एंड डिज़ाइन वाइज वो है Motorola Revou. एक बार आप टीवी देखिए, लेके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि कितना बढ़िया लुक आपको जो है मोटोरोला में देखने मिलता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर आपको मोटोरोला कंसिडर करना चाहिए, बाकी आपके रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। तो ये था एक quick comparison, detail comparison M I TV का बाकी सारे टीवीज़ के साथ। अब यहाँ पर एम आई टीवी को मैं कौन से पोजीशन पर रखूँगा मेरे लिस्ट में, तो एम आई जो है यहाँ पर मेरे लिस्ट में थर्ड नंबर पर आने वाली है। फर्स्ट नंबर पर जो टीवी मैं रिकमेंड करूँगा वो है मोटोरोला, सेकंड नंबर पर हाईसेंस, थर्ड नंबर पर यहाँ पर जो है मी की जगह बन चुकी है और फिफ्थ फोर्थ नंबर पर है वन प्लस की टीवी। आई होप ये क्विक कंपैरिजन आप सभी को पसंद आया होगा और आई होप आपका जो क्वेश्चन होगा और जो डाउट होगा वो यहाँ पर क्लियर हो चुका होगा। सात तारीख तक हो सका तो मैं ट्राई करूंगा कि मेरे पास पैसे जमा हो जाएं ताकि मैं आपके लिए Mi Tv बाय करूं और उसका भी एक डिटेल रिव्यू वीडियो आपके लिए लेकर आऊं। नहीं हो पाया तो मैं नियर बाय स्टोर में जाकर टेस्ट करूंगा और फिर आपके लिए वीडियो जो है ज़रूर लेकर आऊँगा। बाकी इन सभी टीवीज़ की बाइंग लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा। और इसी के साथ अगर आपको अपने क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला है अभी तक, आ जाइए Instagram पर और लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। Instagram पर आप मुझसे चैट कर सकते हैं। बस मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।